जय हिंद दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल Deeps Education चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि हम टॉपिक्स वाइज सीरीज स्टार्ट कर चुके हैं जो कि वन डे एग्जाम्स के लिए बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेनिफिशियल है, तो अगली सीरीज हम आपके सामने लेकर आए हैं मध्य प्रदेश में सबसे छोटा व सबसे बड़ा। समय को ज़्यादा बर्बाद ना करते हुए हम अपने इस फैक्चुअल सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र कहाँ स्थित है? तो एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र हमारे खजुराहो में है। खजुराहो कहाँ स्थित है? खजुराहो हमारे छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है। खजुराहो में चंदेल शासकों के द्वारा बन, वहाँ चंदेल शासकों की राजधानी रही और खजुराहो में कंदरिया महादेव मंदिर काफी फेमस है और खजुराहो अपने शिल्प कला और स्थापत्य कला के लिए बहुत फेमस है। खजुराहो को यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज में 1986 में शामिल भी किया गया है। तो इसी के साथ ही अगले क्वेश्चन में आते हैं हम। मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा स्थान कहाँ है? तो धूपगढ़ पहाड़ी है जी, धूपगढ़ नहीं, धूपगढ़ पहाड़ी जो कि पचमढ़ी में स्थित है। और यह जो पहाड़ी है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की महादेव पहाड़ी में ये धूपगढ़ पहाड़ी स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे नीचा स्थान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचा स्थान तो धूपगढ़ पहाड़ी हो गया, लेकिन सबसे नीचा स्थान क्या है? नर्मदा सोन घाटी। हाँ जी। फिर आते हैं मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी। तो हमारी मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी क्या हुई? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी पूरे भारत में उसका कुल किलोमीटर है तेरह सौ बारह किलोमीटर, लेकिन मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई है वन जीरो सेवन सेवन यानी कि दस सतहत्तर किलोमीटर है। हम जानते हैं कि नर्मदा नदी हमारी अमरकंटक से उद्गम हुई है और यह एक जीवित नदी का दर्जा इसे प्राप्त है। प्रदेश का सबसे लंबा पुल, प्रदेश का सबसे लंबा पुल हमारा तवा नदी पुल है। यह तवा नदी पर बना हुआ एक सड़क पुल है और यह होशंगाबाद में के अंतर्गत आता है। प्रदेश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग हमारा <clears throat> एन एच थ्री है जो कि 712 किलोमीटर आसपास में है और यह मध्य प्रदेश का सबसे लंबा नेशनल हाईवे है जो कि ग्वालियर, गुना, इंदौर ये सब होते हुए आगे बढ़ता है। मध्य प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग क्या है? एन एच सेवेंटी सिक्स। तो सबसे छोटा नेशनल क्या है हमारा नेशनल हाईवे कौन सा है? N H seventy six. प्रदेश का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे गर्म स्थान जो है गंज बासोदा है।
गंज बासोदा <clears throat> हर साल एक नियत और मानक के तौर पे देखा जाए तो गंज बासोदा आता है और एग्ज़ाम में ही अधिकांशतः ऑप्शन गंज बासोदा आता है। अगर लेकिन इस साल का अगर जो रिकॉर्ड नापा गया है तो सबसे ज़्यादा जो सैतालीस अड़तालीस डिग्री नापा गया है वो है खजुराहो का नापा गया है। अगर ऑप्शन में अगर खजुराहो आता, अगर इस साल के अकॉर्डिंग नापा गया है जो, तो आप खजुराहो लगाइएगा, अदरवाइज़ गंज बासोदा ही लगाइएगा। <clears throat> सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान जो है शिवपुरी है। शिवपुरी में हमने पढ़ा था एक राष्ट्रीय उद्यान भी है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? माधव राष्ट्रीय उद्यान है। तो ये चीज याद रखिएगा। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थल कौन सा है? तो हमारे मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान है पचमढ़ी। हम जानते हैं पचमढ़ी को क्या क्या कहा जाता है, ये आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पचमढ़ी क्या है? सतपुड़ा जंगलों से घिरा हुआ है, वहाँ काफी ज्यादा फॉरेस्ट है, इसलिए वहाँ पे काफी ज्यादा वर्षा होती है। सबसे कम वर्षा वाला क्षेत्र कहाँ है? तो सबसे कम वर्षा वाला जो क्षेत्र है भिंड में है। अगर भिंड के जगह ऑप्शन अगर गोहद आता है तो प्लीज आप लोग गोहद टिक कीजिएगा, क्योंकि गोहद भिंड के अंतर्गत वह गोहद वह क्षेत्र है जहाँ पे सबसे कम वर्षा होती है, अधिकांशतः भिंड ही रहता है। अगर गोहद आए तो आप गोहद भी टिक कर दीजिएगा। सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान हमारा कौन सा है? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मंडला के मंडला में है। और कान्हा किसली किसली राष्ट्रीय उद्यान के बारे में हमने कल की सीरीज में पढ़ा था। बारहसिंगा जो कि ब्रेडरी प्रजाति का होता है वो वहां पाया जाता है। सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? फासिल राष्ट्रीय उद्यान, जो कि डिंडौरी ज़िले में आता है। तो सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? फासिल राष्ट्रीय उद्यान है, जहाँ पे डायनासोर के अंडे पाए गए हैं। जी, इन कहाँ पे? डिंडौरी में। सबसे बड़ी मस्जिद, सबसे बड़ी मस्जिद हमारी कौन सी है? ताजुल मस्जिद। ताजुल मस्जिद कहाँ स्थित है? ताजुल मस्जिद हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कहाँ है? तो सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कहाँ है? इटारसी जंक्शन। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन कौन सा होता है? इटारसी जंक्शन है, जो कि होशंगाबाद के अंतर्गत आता है। सबसे बड़ी गणपति की प्रतिमा, हाँ जी, सबसे बड़ी गणेश जी की प्रतिमा हमारे इंदौर में है। जो इंदौर गए होंगे वो सभी देखे होंगे। तो सबसे बड़ी गणपति जी की प्रतिमा कहाँ है? इंदौर में। सबसे मोटी कोयले की परत, ये हमने पिछली सीरीज में ही पढ़ा था, ऑब्जेक्टिव सीरीज में भी इसके बारे में पढ़ा है कि सबसे मोटी कोयले की परत जो है सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट में पाई जाती है।
और सिंगरौली हमारा क्या है? सबसे पूर्वी इलाका है। यहाँ से ही मानक समय से गुजरने वाला एक मध्य प्रदेश का एकमात्र जिला है ये। सबसे बड़ा भौतिक विभाग कौन सा है? मालवा का पठार। ये सीरीज़ हम बहुत जल्द आपके सामने लाने वाले हैं पठारों के बारे में, क्योंकि पठारों से भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो जो हमारा सबसे बड़ा भौतिक विभाग है ना, मालवा का पठार है। हम पढ़ेंगे मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार, रीवा पन्ना का पठार, इसी तरह हम पठारों के बारे में अगली आने वाले कुछ दिनों में एक सीरीज़ लाने वाले हैं। सबसे बड़ा कोयला भंडार कहाँ है? तो सोहागपुर क्षेत्र। अब ये सोहागपुर क्षेत्र कहाँ है? शहडोल में। तो अगर सोहागपुर की जगह शहडोल आता है तो आप शहडोल टिक कीजिएगा। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कोयला भंडार कहाँ है? सोहागपुर क्षेत्र, शहडोल। ठीक। सबसे बड़ा शिवलिंग कहाँ है? भोजपुर मंदिर में है। तो हम जानते हैं राजा भोज ने इसे बनवाया था और ये शिव जी को अर्पण है। और राजा भोज ने क्या करवाया था? भोपाल नगर को बसाया था। तो धार के परमार राजा थे जो राजा भोज, उन्होंने भोजपुर मंदिर का निर्माण कराया था। सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक क्षेत्र क्या है? मालवा क्षेत्र। हमारा जो मालवा का क्षेत्र है, सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक क्षेत्र होता है। मालवा क्षेत्र को हम गेहूँ की डलिया के नाम से भी जानते हैं। वहाँ पे गेहूँ कह लीजिए या आपका ये हो गया, सोयाबीन हो गया, काफी अधिक मात्रा में होता है। जो हमारा मालवा का पठार है या मालवा क्षेत्र है, वहाँ पे काफी उपजाऊ मिट्टी भी पाई जाती है। ये अगली आने वाले कुछ दिनों की सीरीज़ में हम पठार और मिट्टी और नदियों के बारे में ज़रूर डिस्कस करने वाले हैं। सर्वाधिक कुपोषित जिला कौन सा है? सर्वाधिक कुपोषित जिला हमारा क्या है? श्योपुर है। श्योपुर में जब जो 2011 की जनगणना हुई थी तो कुपोषित ज़िले के रूप में श्योपुर को घोषित किया गया था। सबसे कम कुपोषित जिला क्या है? हमारा भोपाल है। तो भोपाल हमारा क्या है? सबसे कम कुपोषित वाला जिला। सर्वाधिक सघन आबादी वाला जिला, जहाँ पे जहाँ पे डेंसिटी, जहाँ पे सघनता बहुत ज़्यादा है, मतलब सटे सटे घर बने हुए हैं, वहाँ पे मतलब रहने के लिए काफ़ी जनसंख्या है है ना? तो सर्वाधिक सघन आबादी वाला जिला हमारा क्या है? भोपाल है। और सर्वाधिक सबसे अधिक विरल आबादी, मतलब जहाँ पे सघन आबादी नहीं है, बहुत विरल आबादी है, मतलब कहो एक घर इधर है तो एक किलोमीटर छोड़ के दूसरा घर उधर है, है ना? तो सबसे अधिक विरल आबादी वाला जिला कौन सा है? डिंडौरी है। तो सघन आबादी वाला जिला हमारा भोपाल है और विरल आबादी वाला जिला कौन सा है हमारा? डिंडौरी है। क्षेत्रफल की दृष्टि से, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला, ये ध्यान रखिएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से, है ना, जनसंख्या की दृष्टि से नहीं पूछ रहे हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला हमारा क्या है? छिंदवाड़ा है। वहीं पे क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो सबसे छोटा जिला हमारा क्या है? अभी जो वर्तमान में जो हमारा नया जिला बना है निवाड़ी, बावनवा जिला जो बना है निवाड़ी, वो हमारा क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला है। अब हम आते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संभाग। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अभी हम चल रहे हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा हो गया है। अगर हम संभाग की बात करें तो जबलपुर है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम देखें सबसे छोटा जिला कौन सा है? निवाड़ी है। अगर हम वही संभाग की बात करते हैं तो क्या है? शहडोल। ये क्या हुआ हमारे क्षेत्रफल की दृष्टि से हुए हैं। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से क्या है? सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा, सबसे छोटा जिला निवाड़ी, सबसे बड़ा संभाग जबलपुर, सबसे छोटा संभाग हमारा शहडोल। और अब आते हैं जनसंख्या की दृष्टि से। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला हमारा क्या है? इंदौर। और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला हमारा कौन सा है? हरदा, या आप अनूपपुर कह सकते हैं। अब अनूपपुर आ गया है। सबसे बड़ा वन वृत्त, सबसे बड़ा जो फॉरेस्ट का जो सर्किल है वो कहाँ पाया जाता है? खंडवा। तो सब जो हमारा फॉरेस्ट का सर्किल है कहाँ पे है सबसे बड़ा? खंडवा में। और सबसे छोटा जो वन वृत्त है कहाँ पे? शाजापुर में है। तो बड़ा जो फॉरेस्ट रेंज साइकिल है वो सर्किल है हमारा खंडवा में है, और छोटा जो रेंज साइकिल है हमारा सर्किल है वो शाजापुर में है। हमारे मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? भील। अब भारत की सबसे बड़ी जनजाति का कौन सी है? गोंड जनजाति। और वो मध्य प्रदेश में दूसरे नंबर पे आती है, लेकिन हमारे मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? भील है। सर्वाधिक वन वृक्ष कौन से पाए जाते हैं भारत मध्य प्रदेश में? तो सागौन के वृक्ष मध्य प्रदेश में सब सबसे अधिक पाए जाते हैं। तो इसी सीरीज को यहीं पे विराम देते हुए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपके जो भी कमेंट्स हों, जो भी क्वेरीज हों, जो भी डाउट्स हों, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे TELEGRAM, FACEBOOK, INSTAGRAM पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं और अपने विचार रख सकते हैं। अगली सीरीज के साथ हम जल्द ही प्रस्तुत होंगे। Bye bye.